नमस्कार दोस्तों, मैं Kamal Yadav आज आपके लिए लेके आया हूँ Kia Sonet का म्यूजिक सिस्टम। तो दोस्तों बहुत सारे लोगों की जो है रिक्वेस्ट आई थी कि हम Kia Sonet के HTK Plus वाले वेरिएंट में और HTX में भी हमें यही सेम स्टीरियो मिलता है, तो उसको हम android auto से कैसे कनेक्ट करें। तो मैं आज आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि android auto इसमें कैसे काम करेगा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं आपके म्यूजिक सिस्टम की। कुछ ऐसा आपको म्यूजिक सिस्टम मिल जाता है, आठ इंच की आपको टच डिस्प्ले मिल जाती है। बाकी अगर आपको इसकी फुल वीडियो देखनी है तो आप आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं, इसकी फुल वीडियो आपको मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं हम कहाँ से आपको अपना फोन कनेक्ट करना है। तो हम यहाँ पर जाएंगे और अब सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि कोई भी फोन कनेक्ट है या नहीं है। ये आप देख सकते हो नो डिवाइस पेयर्ड यहाँ पर लिखा आ रहा है और हमें यहाँ पर ऐड न्यू ही करना पड़ेगा। तो यहाँ पर दिखा रहा है व्हीकल का नाम kia motors के नाम से, तो please enable wifi and Bluetooth on Android Auto और कारप्ले अनेबल डिवाइस। तो हम कर लेते हैं अब अपने फोन का ब्लूटूथ और वाईफाई ऑन। तो जैसे ही ब्लूटूथ ऑन करते हैं और वाईफाई दोनों ऑन कर देते हैं, जो है इसमें सबसे नीचे आ जाता है, देख सकते हैं आप kia motors. हम इसके ऊपर क्लिक कर देते हैं। वहां देख सकते हैं आप स्टूडियो में भी आपको एक नोटिफिकेशन मिल जाता है और यहाँ पर आपको आ जाता है कि पेयर विद दिस डिवाइस और नॉट. तो देखिए android auto कनेक्टेड लिखा आ गया है ऊपर। अभी आपके फोन में एक आ रहा है कि अलाउ एक्सेस टू कॉन्टैक्ट्स, तो हम इसको कर देते हैं अलाउ। हमने फोन को कर दिया लॉक। अब चले जाते हैं हम होम स्क्रीन के ऊपर। अब ये देख से आप यहाँ पर देख सकते हो android auto लिखा हुआ आ रहा है, तो हमने कर दिया android auto के ऊपर क्लिक। सबसे पहले जो है मैप आपका खुला हुआ आ जाएगा आपके इसमें डिस्प्ले में। यहाँ से आप जो है अपने म्यूजिक को कंट्रोल कर सकते हैं। सबसे पहले मैं दिखा देता हूँ अब आपको यहाँ कि आपकी एप्लीकेशन आप कैसे एक्सेस कर सकते हैं। अगर आपको म्यूजिक चलाने तो आप सैमसंग म्यूजिक में जाके जो है म्यूजिक चला सकते हैं। आपके ट्रैक्स यहाँ पर आ जाएंगे। तो ये आप देख सकते हैं कोई भी लैग वगैरह आपको जो है एंड्रॉइड स्टीरियो में आपको android auto में देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ से आप बैक जा सकते हैं और यहाँ से हम जो है हमारा फ़ोन की जो स्क्रीन आ गई है पूरी की पूरी, यहाँ से हम फ़ोन कर सकते हैं जो भी आपको फ़ोन करने हो। कैलेंडर वगैरह भी इसमें मिल जाता है आपको, गाना की ऐप मिल जाती है, मैप सबसे ऊपर मिल जाते हैं आपको, और रिमाइंडर वगैरह भी आपको इसमें मिल जाते हैं। अब ये देखते हैं इसका जो ओके गूगल है वो काम करेगा या नहीं करेगा। ओके गूगल, हाय गूगल। अभी जो है आपका जो वॉइस असिस्ट है वो काम नहीं कर रहा है, लेकिन अगर इससे काम करे करवाना चाहें तो how is the weather today.
ये अभी काम नहीं कर रहा है, हो सकता है नेटवर्क की प्रॉब्लम की वजह से अभी काम नहीं कर रहा है। तो हम यहाँ चल देख लेते हैं इसमें सेटिंग में हमें क्या क्या मिल जाएगा। इसमें हमें सेटिंग मिल जाती है कि मैसेज की जो नोटिफिकेशन वो दिखानी या नहीं दिखानी, नो साउंड फ्रॉम, अगर हम यहाँ पर कर देते हैं नो साउंड फ्रॉम नोटिफिकेशन, तो जो है नोटिफिकेशन आएगी कोई, उसका कोई भी साउंड नहीं आएगा। ऑटोमेटिकली रिज्यूम मीडिया, अगर मान लो आप गाड़ी बंद करते हैं, ठीक है, उसके बाद जैसे ही गाड़ी को ऑन करोगे तो ये जो मीडिया है वो आपका ऑटोमेटिक प्ले हो करना है या आपको नहीं करना। Settings open on the phone, जैसे ही आप करोगे एक्सेस ऑन फोन स्क्रीन, तो ये जो भी सेटिंग है वो आ जाती है आपके फोन के ऊपर।
Screen
तो इसमें आपका android auto खुल जाएगा फोन के अंदर, इसमें आ जाएगी किया कनेक्टेड वायरलेसली, और बाकी जो सेटिंग्स आप इसमें देख सकते थे वही आप सेटिंग इसमें यहाँ से कर सकते हो। गूगल असिस्टेंट की सेटिंग भी आपको यहाँ पर मिल जाती है।
चलो।
तो अभी हम देख लेते हैं जो वॉइस असिस्टेंट है वो काम करेगा कि हमें हमारा हे गूगल या नहीं करेगा। तो अभी दे, दे के देखते हैं हम voice command. Hey Google, take me to home.
Navigating to home. Head south, then turn right.
ये देखिए अभी जो है हमारी वॉइस कमांड बिल्कुल प्रॉपर तरीके से काम कर गई है और इंटरनेट ऑफ होने के बाद भी जो है बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा है। तो ये देख सकते हैं आप वॉइस कमांड बहुत अच्छे से काम कर रहा है। अगर आपको म्यूजिक चेंज करना हो तो आपको यहाँ पर छोटा सा एक वो है वो भी मिल जाता है, आपको छोटा सा बार भी मिल जाता है। और अगर आप म्यूजिक वाली स्क्रीन पर जाते हो तो आपको छोटा सा बार मिल जाता है आपके नेविगेशन सिस्टम का। वापिस आ जाते हैं होम स्क्रीन पे। तो चलिए अभी देख लेते हैं जो android auto है वो आपका दोबारा रिकनेक्ट कितनी देर में हो जाता है अगर मान लो हम गाड़ी बंद करते हैं तो। तो अभी कर देते हैं हम गाड़ी को बंद।
ठीक है, हो गई बंद हो गई।
तो ये देखिए आपका जो म्यूजिक सिस्टम है वो बिल्कुल बंद हो गया है। अभी दोबारा ऑन कर लेते हैं हम सिस्टम को और देख लेते हैं कितना टाइम लगेगा रिकनेक्ट होने में। तो जो है हमारा म्यूजिक सिस्टम ऑन हो गया है। The battery of the mobile device is low. और ये देखिए बिल्कुल विद इन अ सेकेंड्स जो है फोन ऑटोमेटिक कनेक्ट हो गया और android auto भी connect हो गया ऑटोमेटिक ही।
Head south, then turn right.
और हमारी जो नेविगेशन है वो सेम वहीं से कंटिन्यू हो गई है जहां पर हमने खोला हुआ था। ये देखिए हमारी जो टेक मी टू होम जो वाली जो वो थी वो बिल्कुल अभी भी करंटली ऑन है। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर मिल जाता है, काफ़ी फास्ट भी है ये android auto वायरलेसली। बाकी हमने कुछ गाड़ियों में देखा है जो वायरलेस होता है उसमें थोड़ा सा लैग हमें फील हो जाता है। तो चलिए बात कर लेते हैं, अगर हमें कुछ पहले प्रॉब्लम आ रही थी इस स्टीरियो से android auto वायरलेसली कनेक्ट करने की, तो हम एक बार देख लेते हैं इस स्टीरियो में हमें कौन सा सिस्टम वर्जन मिल जाता है। तो हम आ जाते हैं सबसे पहले सेटिंग्स में और जनरल में जाके हम देख लेते हैं वर्जन इसका। ये देख लीजिए आप एक बार सॉफ्टवेयर, तो आप भी एक बार अपनी गाड़ी में चेक कर लीजिए, अगर आपके जो सॉफ्टवेयर का वर्जन ये सेम है तो ठीक है, वरना आप इसको अपडेट करवा लीजिए सर्विस सेंटर से। तो दोस्तों वीडियो का जो है एक्सेस वो हम नहीं कर पाएंगे अभी भी, इसमें कोई भी आप देख सकते हो यूट्यूब का फीचर कोई नहीं आ रहा है, आप उसको ऐड भी नहीं कर सकते कहीं भी सेटिंग में जाके। तो ये शायद सेफ्टी रीजन की वजह से आप वीडियो जो है गाड़ी में प्ले नहीं कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको इस म्यूजिक सिस्टम की पूरी की पूरी वीडियो देखनी है तो आप जाके देख सकते हो, हमारे चैनल पर हमने वीडियो डाली हुई है। और वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें ताकि हम आपके लिए और नई से नई वीडियो लेके आते रहें। तो अगर आपको किसी और गाड़ी के म्यूजिक सिस्टम के बारे में रिव्यू लेना है या उसके फीचर्स के बारे में जानना तो आप कमेंट में बताइए, हम उस गाड़ी के म्यूजिक सिस्टम के ऊपर जो है पूरी वीडियो बना देंगे। तो धन्यवाद दोस्तों, आज के लिए इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब जरूर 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 करें। धन्यवाद।